हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल संपूर्ण English में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 2019 में पूछे गए LNMU part one history honours paper first के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे। दोस्तों, जब आप ये वीडियो देख लोगे उसके बाद आपको ये बेनिफिट होगा कि एग्ज़ाम का ट्रेंड क्या है, इसके बारे में फुल जानकारी हो जाएगा कि एग्ज़ाम किस प्रकार से हो रहा है, कितने क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं, कितने का जवाब देना कंपलसरी होता है, कितना को हम छोड़ सकते हैं, ये सारा जितना भी इन्फॉर्मेशन है ना, सारा का पता आपको इस वीडियो के बाद हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि हिस्ट्री ऑनर्स का जो एग्ज़ाम होता है उस पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों पेपर में 10-10 प्रश्न पूछे जाते हैं और 10-10 प्रश्न में से पहला प्रश्न आपका ऑब्जेक्टिव होता है। पहला प्रश्न में 10 ऑब्जेक्टिव होता है, वो पहला क्वेश्चन ही कंसीडर किया जाता है। उसके बाद 9 क्वेश्चन होते हैं, यानी कि टोटल 10 प्रश्नों में से आपको केवल 5 प्रश्नों का आंसर देना होता है, जिसमें से पहला क्वेश्चन यानी ऑब्जेक्टिव वाले का आंसर देना कंपलसरी है। यानी कि पहला ऑब्जेक्टिव वाले का आंसर दे दीजिए, उसके बाद जो बचा आगे का 2 से 9 और 2 से 10, उसमें से आप केवल 4 का आंसर दीजिए, तो हो जाएगा मेरा 5 प्रश्न। तो दोस्तों 2019 में जो पहला प्रश्न में जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न सब आया है ये निम्नलिखित है। चलिए हम उसको बारी-बारी देखते हैं और इसको आप ढंग से प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव, अ, आगे एग्जामिनेशन में आपको पूछे जा सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव का दोस्तों, हड़प्पा के लोग किस धातु, अ, हड़प्पा के लोगों को किस धातु की जानकारी नहीं थी? तो दोस्तों ये लोहा हो जाएगा, उन लोगों को लोहा का जानकारी नहीं हुआ करता था। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा शहर बाढ़ के द्वारा 7 बार से अधिक बर्बाद हुआ? तो ये दोस्तों मोहनजोदड़ो था। अगला ऑब्जेक्टिव दोस्तों, पवित्र ग्रंथ वेदों की रचना किसने की? इसका आंसर आप ढूंढ लेना, इसमें मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ, उसको मैं सर्च भी नहीं किया हूँ, शायद भूल गया हूँ यहाँ पे सर्च करना। अगला है दोस्तों, पुरुष सूक्त निम्न में से किस वेद का एक भाग है? तो दोस्तों ये ऋग्वेद का भाग है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल किसको समर्पित है? तो दोस्तों ये सोम को समर्पित है, ये कोई डेज वाला सोम नहीं है, ये आप याद रखना। अगला है दोस्तों, उत्तर वैदिक, अ, कालीन सभ्यता का काल क्या था? तो दोस्तों ये हो जाएगा 1500 से 500 ईसा पूर्व। अगला क्वेश्चन दोस्तों ऑब्जेक्टिव, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश, अ, किस स्थान पर दिया? तो ये सारनाथ हो जाएगा। अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोस्तों, जैन धर्म ने कुल कितने तीर्थकर हुए? तो ये 24 हुआ जैन धर्म तीर्थकर। अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय किस राजा द्वारा बनाया गया है? तो दोस्तों ये कुमार गुप्त के द्वारा बनाया गया है। अगला है जो दोस्तों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये है, उत्तर भारत का अंतिम हिंदू शासक कौन था? तो दोस्तों अगर सीधा पूछता भारत का अंतिम हिंदू शासक तो ये हो जाता आपको पृथ्वीराज चौहान, लेकिन यहाँ पे उत्तर लगाया हुआ है यानी उत्तरी साइड से पूछ रहा है, तो शायद मैं यहाँ पे कंफ्यूज हूँ, इसका आंसर आप सर्च कर लेना। तो दोस्तों ये था मेरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 10 जो कि बनाना कंपलसरी होता है, और आगे जो है 2 से लेकर के 10, इसमें से आप केवल 4 प्रश्नों का ही उत्तर दे। तो दूसरा क्वेश्चन क्या आया हुआ था? तो दूसरा क्वेश्चन था भारतीय उपमहादेश में नवपाषाणकालीन संस्कृत की सामाजिक एवं आर्थिक संरचना की व्याख्या कीजिए। अगला ऑब्जेक्ट, अगला क्वेश्चन था दोस्तों तीसरा, सिंधु घाटी सभ्यता की सामाजिक आर्थिक धार्मिक दशा का उल्लेख करें। अगला था दोस्तों चौथा, उत्तर वैदिक सभ्यता के सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन की विवेचना कीजिए। पांचवा क्वेश्चन था दोस्तों, वर्धमान महावीर के जीवन एवं शिक्षाओं का विश्लेषण कीजिए। सिक्स नंबर क्वेश्चन था दोस्तों, अशोक के धम्म का मूल्यांकन कीजिए। उससे जस्ट आगे सातवां क्वेश्चन था दोस्तों, कनिष्क प्रथम के जीवन जीवनी एवं उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। आठवां ऑब्जेक्ट आठवां क्वेश्चन था दोस्तों, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए। नौवां क्वेश्चन था दोस्तों, मगध साम्राज्यवाद के उत्थान को रेखांकित कीजिए। और दसवां यानी कि लास्ट प्रश्न था दोस्तों, हर्षवर्धन की उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों ये था टोटल 10 क्वेश्चन जो कि 2019 के हिस्ट्री ऑनर्स पेपर फर्स्ट में आया हुआ था, जिनमें से पहला क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव था 10, उसका, आ, उसका कंपलसरी होता है बनाना उसका आंसर, और उसके बाद जो आगे का क्वेश्चन होता है 2 से 10, इसमें से आप केवल 4 प्रश्नों का आंसर दोगे। तो दोस्तों ये इस प्रकार से ये रिव्यू था 2019 के question paper का। अगर आप पेपर टू का अगर देखना चाहते हो तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जा कर के देख लेना। और दोस्तों मैं बता दूं कि इस वीडियो, इस चैनल के माध्यम से मैं LNMU पे बहुत सारे वीडियो अपलोड करता हूं और करता भी रहूँगा, तो इसके लिए आप हमारे साथ इस चैनल के थ्रू जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। Thank you so much.